हेलो दोस्तों, वेलकम इन माय चैनल. चलिए आज मेरे वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम लोग बनाते हैं, जनरली ये फेस्टिवल में बनाए जाते हैं, पर्व में बनाए जाते हैं अरिशा रोटी। आदिवासी समाज में ये फेवरेट रोटी है, हर एक त्यौहार में ये रोटी बनती है। ये मीठी होती है, खाने में स्वादिष्ट होती है और एकदम सॉफ्ट मुलायम होती है। ये बेसिकली चीनी चावल के आटे से बनती है। सबसे पहले एक कप पानी और एक कप चीनी लिया जाता है। उसको चीनी का पाक बनाने के लिए गैस चूल्हा में चढ़ाई जाती है। इसको कंटिन्यूअस चीनी का पाक बनाने के लिए घोला जाता है। फिर इसमें चावल के आटे ऐड किए जाते हैं। ये धीरे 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 थोड़ी थोड़ी ऐड करके पाक में घोला जाता है। देखिए, चावल के आटे थोड़े थोड़े ऐड करने हैं। ये थोड़े थोड़े ऐड करके एकदम कंटिन्यूअस चलाते रहना है, जिससे लम्स ना पड़े, गांठ ना बने। देखिए, ये पाक बन के तैयार हो गए। इसका पाक एकदम सही बनना चाहिए, तभी ये फूलेगी, वरना ये फूलेगी नहीं। देखिए, अब इसको गोल गोल बना के गरम तेल में डाला जाता है। तेल गरम होना चाहिए, ठंडी तेल में अच्छी नहीं बनेगी। छोटे छोटे गोल बना के इसको ऑयल में डाला जाता है। यहाँ सृष्टि एंड श्रुति अरिशा रोटी बना रही है। देखिए, फ्राई करने के बाद ये फूली फूली छोटी छोटी बनाई हुई है, बड़ी नहीं बनाई हुई है। आप चाहो तो इसे बड़ी भी बना सकते हो या छोटी भी बना सकते हो। देखिए, ये कितनी सॉफ्ट है, मुलायम है, हाथ से दबाने से ये पचक जा रही है। ये फूली फूली है वो। आपको भी बनाना हो तो इसी तरह बनाइएगा, एकदम स्वादिष्ट होती है, मीठी होती है। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए।